हेलो ऑल, इस वीडियो में बेसिकली हम लोग फोकस करने वाले हैं जहां बहुत सारे लड़के कंफ्यूज हैं वेल्डिंग क्या है, वेल्डिंग को किस बेसिस पे क्लासिफाई किया गया है। जैसे आप नाम सुनते हैं arc welding, resistance welding, gas welding, thermite welding, तरह तरह के वेल्डिंग होता है। इन जनरल अगर ब्रॉड लेवल पे आप बात करें तो वेल्डिंग दो तरह से क्लासीफाई है जनरली, एक कन्वेंशनल मेथड कन्वेंशनल वेल्डिंग, दूसरा नॉन कन्वेंशनल वेल्डिंग होता है। बात वो अलग है, वो एडवांस लेवल पे बात है, लेकिन जो बेसिक आइडिया वेल्डिंग के बारे में होना चाहिए कि आखिर वेल्डिंग होता क्या है, टाइप्स ऑफ वेल्डिंग क्या है, डिफरेंट डिफरेंट रिसोर्सेज इस्तेमाल करके वेल्डिंग के क्राइटेरिया कैसे चेंज हो जाता है, उस चीज़ पे हम लोग बेसिकली फोकस करने वाले हैं। हमें पूरी सिलेबस हम पढ़ लेते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता है कि अच्छे अगर कोई पूछ दे कि सपोज आर्क वेल्डिंग के बारे में कि आर्क वेल्डिंग जनरली किस तरह के कैटेगरीज में आएगा, वेल्डिंग के किस कैटेगरी में ये एग्जिस्ट करता है, तो हम वहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। अगर on the basis of different consideration पूछा जाए तो काफ़ी और कंफ्यूजन हो जाता है। मैं कोशिश करूँगा कि ये सभी जो कन्फ्यूजन्स होते हैं आप लोगों को या हम सबके बीच जो कन्फ्यूज़न है वेल्डिंग को लेके, क्लासिफिकेशंस को लेके, वो दूर हो जाए। तो अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि आपको हम मैं अच्छे से बता दूं, समझा दूं। बेसिकली अब सबसे बड़ी बात है कि वेल्डिंग आप पढ़ेंगे क्यों, आपके सिलेबस में क्यों रखा गया। एज ए मैकेनिकल आप बात करेंगे क्योंकि मैकेनिकल वालों के, प्रोडक्शन वालों को, इन्हीं सबको वेल्डिंग पढ़ने होते हैं। या ओवरऑल बात करें आप तो सभी जितने भी इंजीनियरिंग, जैसे आप बात करते हैं amie वाले, तो हर जगह उनके उन्हें पढ़ना रहता है। जैसे फंडामेंटल ऑफ सेक्शन ए में भी पढ़ना है, सेक्शन बी में मैकेनिकल में पढ़ना है, तो सेक्शन ए में सभी के लिए कॉमन हो जाता है। एफ ओ डी एम जो सब्जेक्ट पढ़ते हैं आप। बेसिकली ये मेरा मोटो है कि वेल्डिंग आप पढ़ेंगे क्यों, वेल्डिंग क्यों पढ़ा जाता है और वेल्डिंग को आपके सिलेबस में क्यों रखा गया है। तो सबसे पहला ये कि जब आप एज ए मैकेनिकल अपने आप को देखते हैं तो आपका काम क्या है, मशीनरी से रिलेटेड है, तो आपको ज्वाइंट बनाने पड़ते हैं। मशीनरी तभी एग्जिस्ट करता है जब आपको ज्वाइंट बनाने पड़ते हैं, क्योंकि उसमें नंबर ऑफ लिंक होते हैं, नंबर ऑफ लिंक होते हैं। आप ऑब्वियस सी बात है स्ट्रक्चर की बात करते हैं, फ्रेम की बात करते हैं, मशीन्स की बात करते हैं, तो मशीन्स में नंबर ऑफ लिंक होते हैं और नंबर ऑफ लिंक ऐसे ज्वाइंट से बनते हैं। कुछ इसमें परमानेंट ज्वाइंट होता है, कुछ टेम्प्रोरी ज्वाइंट होता है। इसका मतलब कि ज्वाइंट दो तरह का होगा, एक परमानेंट ज्वाइंट होगा, दूसरा टेम्प्रोरी ज्वाइंट होगा। तो बहुत सारे ऐसे मेथड्स हैं जिसमें टेम्प्रोरी ज्वाइंट बनाया जा सकता है और बहुत सारे ऐसे मेथड हैं जिससे परमानेंट ज्वाइंट बनाया जा सकता है।
जैसे एक सिलेंडर को आपको जोड़ना है तो वहाँ पे क्या करेंगे, परमानेंट जॉइंट बनाएंगे। जैसे पिस्टन स्लाइडर वहाँ पे स्लाइड करता है तो टेम्प्रोरी जॉइंट बनाते हैं ताकि आप आसान नट बोल्ट के थ्रू, ताकि आसानी से आप जब चीज़ें ख़राब हो उसे रिप्लेस किया जा सके। यानी जहाँ पे रिप्लेसमेंट की बात आता है आप वहाँ पे क्या बनाते हैं, टेम्प्रोरी जॉइंट। जहाँ पे रिप्लेसमेंट की बात नहीं आता है कंपोनेंट का, वहाँ पे आप बनाते हैं परमानेंट जॉइंट। ये बात क्लियर है। यानी वेल्डिंग एग्जिस्ट करता है जॉइंट के लिए, और वो भी किस तरह का जॉइंट बनाएगा, ये परमानेंट जॉइंट जॉइंट बनाएगा। तो ये बात क्लियर हो जाता है कि welding
तो एरिया वाइज अलग है।
is a permanent joint, यह एक परमानेंट जॉइंट है, यानी परमानेंट जॉइंट प्रोड्यूस करता है। सीधी सी बात है। जैसे आप एल पी जी सिलेंडर की अगर बात करें तो वो दो पार्ट में बना रहता है। अगर वहाँ पे आप रिवेटिंग कर दें, रिवेट क्या है, टेम्प्रोरी जॉइंट है, अगर वहाँ पे रिवेटिंग कर दें तो लीकेज ऑफ गैसेज के चांसेस बढ़ जाएगा, यानी परमानेंटली लीक प्रूफ जॉइंट आपका नहीं बन पाएगा। अगर वहाँ पे रिवेटिंग करेंगे तो लीकेज के चांसेस बनेगा, जो हम एग्जिस्ट कर रहे हैं वो सिस्टम हमारे लिए डेंजर हो सकता है। तो इसीलिए आप देखते हैं कि उसके सरकमफ्रेंस पे जो आप वहाँ पे, यानी आप बट जॉइंट वहाँ पे जो बनाते हैं वो वेल्डिंग से बनाया जाता है, ताकि एक परमानेंट जॉइंट हो और वो एक आपका आप जो है डेंजर से बच सके, इसलिए प्रीफर किया जाता है परमानेंट जॉइंट को। अब सपोज आपको स्ट्रक्चर बनाना है, फ्रेम बनाना है, तो आप देखते होंगे वेल्डिंग से बनाया जाता है, वहाँ पर रिवेटिंग नट बोल्ट से आप नहीं कर सकते हैं। तो इसका भी अलग एक अपना एडवांटेज है कि आप जब चीज़ें एक स्ट्रॉन्ग यानी स्ट्रेंथ बढ़ाना चाहते हैं जॉइंट का, तो आप वहाँ पे वेल्डिंग करते हैं। दूसरा इसका पर्पस है to increase the strength, to increase the increase the strength of joint, strength of joint. Welding करने से जॉइंट का जो स्ट्रेंथ होता है वो बढ़ जाता है, सिंपल सी बात है। ये इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव है। लेकिन वेल्डिंग क्या होता है पहले ये जान लें। वेल्डिंग एक प्रोसेस है, वेल्डिंग एक प्रोसेस का नाम है जिसमें आप दो मेट दो मटेरियल्स को ज्वाइन कर सकते हैं, दो मटेरियल्स को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर बात की जाए तो दो मटेरियल जो होगा वो सिमिलर भी हो सकता है और एक दूसरे से अलग भी हो सकते हैं, यानी सिमिलर और डिसिमिलर मटेरियल को ज्वाइन करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब इसके अलग अलग तरीका हो सकता है, हो सकता है आप विथ हीट अप्लाई करें या विदाउट हीट कर सकते हैं, अलग अलग है, विथ हीट या विदाउट हीट कर सकते हैं, विथ प्रेशर विदाउट प्रेशर आप कर सकते हैं, with filler material without filler material आप जॉइंट बना सकते हैं। तो welding is a process of welding is a process of process of joining of joining of similar और dissimilar material dissimilar material. इसके कुछ कंडीशंस हैं, यानी सिमिलर और डिसिमिलर मटेरियल को ये वेल्डिंग जब process of joining of similar और डिसिमिलर मटेरियल विथ कंडीशंस। अब कंडीशंस क्या आएगा, डिसिमिलर मटेरियल विथ, पहला विथ और without without application of heat कर सकते हैं आप, एप्लीकेशन ऑफ हीट। सेकेंड ये आप बोल सकते हैं विथ और विदाउट और विदाउट एप्लीकेशन ऑफ प्रेशर। ये क्राइटेरिया बन जाता है वेल्डिंग को क्लासिफाई करने में, आपको हेल्प करता है प्रेशर। थर्ड, विथ और without application of with और without application of filler material. Filler material क्या होता है, जो आप एक्स्ट्रा मटेरियल सप्लाई करते हैं, फिलर मटेरियल। कहाँ पे फिलर मटेरियल का रिक्वायरमेंट होता है उस चीज़ को भी आप देखेंगे अच्छे से। काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन होता है, अच्छा फिलर मटेरियल जो आप इस्तेमाल करते हैं, जो एक्सेस मटेरियल का इस्तेमाल करते हैं, तो वहाँ पे इस कंडीशंस में आप ये देखते हैं कि वो फिलर मटेरियल सभी वेल्डिंग केसेस में नहीं लेते हैं, किस केस में लेंगे, किस कंडीशंस पे लेंगे, उसको समझेंगे। यानी वेल्डिंग ज्वाइंट बनाता है दो मटेरियल के बीच, वो सिमिलर हो सकता है या डिसिमिलर हो सकता है, वो ज्वाइंट परमानेंट ज्वाइंट होगा, लेकिन यहाँ पे कंडीशंस होगा विथ और without application of heat, with और विदाउट एप्लीकेशन ऑफ प्रेशर और with without application of filler material. अब बात आता है कि अच्छा इसका ऑब्जेक्टिव क्या होगा। सपोज आपको एक सिलेंडर बनाना है तो हम ऐसे एक सांचा बनाएं और उसमें क्या करें, सिलेंडर को बना दें। तो उसमें आप देखेंगे कि एक सिलेंडर को फॉर्जिंग मेथड से है अपने पास, आप मैकेनिकल आप जानते हैं manufacturing total four four part में क्लासीफाई है। The one is the casting process, उसके बाद फॉर्जिंग आता है, फिर आपका वेल्डिंग आता है, फिर मशीनिंग आप करते हैं, and the other advance process to be there. कुछ एडवांस प्रोसेस भी है, लेकिन जनरली चार प्रोसेस है, ये हम सबको पता है।
तो बात आता है कि एक ही मेथड से हम क्यों जॉइंट बनाएं, एक ही प्रोसेस से। Forging is the one of the best method to produce and also improve the physical property of the material. तो उस केसेस में आप डायरेक्ट बना लें, लेकिन जब आप फॉर्जिंग मेथड से बनाएंगे तो ये डिफेक्ट होने के चांसेज उसमें ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे हो सकता है वहाँ पे स्ट्रेस किसी एक पॉइंट पे जाके कॉन्सेंट्रेट हो जाए कॉन्सेंट्रेट हो जाए, जिसकी वजह से स्ट्रेस कंसंट्रेशन के वजह से वो सिस्टम का जो स्ट्रेंथ होगा वो डिक्रीज हो जाएगा। तो वेल्डिंग में सबसे बड़ा ये क्या देखा गया कि अच्छा ये भी जॉइंट में, इसलिए कि आप दो सेक्शन में क्या कर सकते हैं, दो या तीन सेक्शंस में, ताकि वो जो लोकलिट लोकलाइजेशन ऑफ स्ट्रेस है वो आसानी से रिलीज हो जाए और उस प्रोडक्ट का स्ट्रेंथ आपका बढ़ जाए। इसलिए दो या तीन सेक्शन में वेल्डिंग के थ्रू किसी बड़े कंपोनेंट को बनाया जाता है ताकि वहाँ पे लोकलाइजेशन ऑफ स्ट्रेस से आप बढ़ सकें। क्योंकि फॉर्जिंग का सबसे बड़ा डिमेरिट ये रहा कि लोकलाइजेशन ऑफ स्ट्रेस आता है, वहाँ पे स्ट्रेस कंसंट्रेशन आता है, जिसके वजह से डैमेज होने की कैपेबिलिटी, वो डिफेक्ट होने की कैपेबिलिटी उस सिस्टम के अंदर ये बढ़ जाता है, जो हम नहीं चाहते हैं कि कॉस्ट भी लगाएं और प्रोडक्ट ऐसा मिले जिसका स्ट्रेंथ कम हो। तो वेल्डिंग सबसे बड़ा इसका एडवांटेज रहा कि जब आप दो मटेरियल को वेल्ड भी कर देते हैं तो पहले जो उसका स्ट्रेंथ था वेल्डिंग के बाद स्ट्रेंथ बढ़ जाता है, यानी वेल्डिंग ऑफ यानी strength of the welded material increases without welded. तो ये सबसे बड़ा एडवांटेज आप लिख लेंगे, यानी strength of strength of welded material welded material greater than हो जाता है strength of without strength of welded product, strength of welded of base material. Base material किसे कहा जाता है? जिस पे आप वेल्डिंग करते हैं उसे बेस मटेरियल कहा जाता है, और जो एक्स्ट्रा मटेरियल आप लाते हैं, इलेक्ट्रोड लाते हैं, तो वो आपका जैसे वहाँ पे फिलर मटेरियल आप ऐड करते हैं तो इलेक्ट्रोड के फॉर्म में ही फिलर मटेरियल को आप सप्लाई करते हैं। तो स्ट्रेंथ ऑफ जो वेल्डेड मटेरियल होता है वो स्ट्रांग हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है as compare to the strong strength of base material. तो इस वजह से वेल्डिंग को पढ़ा गया है। एक आपको बेसिक आइडिया लग गया होगा। वेल्डिंग को क्लासिफाई कैसे किया गया है अब ये देखेंगे। Classification of welding, classification of welding अलग अलग पैरामीटर्स के बेसिस पे क्लासिफाई किया गया। क्लासिफिकेशन ऑफ वेल्डिंग यानी अगर वेल्डिंग की क्लासिफिकेशन की आप बात करें तो generally generally welding three part में क्लासीफाई है। Generally the welding will be classified into three segment. पहला solid state welding, solid state welding. Second आपका है liquid state welding,
जैसे कलर है, ग्रीन, ये सब।
liquid state welding. और थर्ड आपका कैटेगरीज आ जाता है solid liquid state, combination of both, solid liquid state welding, यानी दोनों के केस में एग्जिस्ट करें। अब सॉलिड स्टेट वेल्डिंग की अगर आप बात करेंगे तो सॉलिड स्टेट वेल्डिंग अलग अलग पार्ट में क्लासीफाई है। यानी सॉलिड स्टेट वेल्डिंग में जैसे आप बात करें कोल्ड स्टेट वेल्डिंग, यानी कोल्ड स्टेट कहने का मतलब मैकेनिकल में अगर मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में कोल्ड स्टेट की बात करें तो रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर से बिलो टेम्परेचर होता है, कोल्ड स्टेट वेल्डिंग होता है। दूसरा फोर्ज वेल्डिंग होता है, जिसमें आप हैमरिंग करके क्या करते हैं इसमें, जैसे मान लीजिए जिस मटेरियल को, दो मटेरियल को आपको वेल्ड करना है तो दोनों को हीट करते हैं। ऑब्वियस सी बात है फॉर्ज है, एक तरह से हॉट स्टेट वेल्डिंग होता है। तो हॉट स्टेट वेल्डिंग में आप एक रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर से एबव जिस पे ग्रेन ग्रोथ हो सके हो सके प्लास्टिक डिफॉर्मेशन हो सके, उस टेम्परेचर पे ले जाते हैं और आसानी से आप हैमरिंग के थ्रू वेल्डिंग बना देते हैं, वहाँ पे जॉइंट बना देते हैं। तो फॉर्ज वेल्डिंग हो गया, फ्रिक्शन वेल्डिंग हो गया। अब इसमें फ्रिक्शन वेल्डिंग में आप देखते हैं कि दो जिस मटेरियल को ज्वाइंट करना है इतनी ज़्यादा हाई स्पीड पे आप रोटेट कराते हैं कि उनके कांटेक्ट के वजह से, फ्रिक्शंस के वजह से हीट जनरेट होता है और फिर वो आप आपस में ज्वाइंट बना लेते हैं। ये होता है एक आपका डिफ्यूज़न वेल्डिंग हो गया। ये ये सब आप इस्तेमाल करते हैं जहाँ पे लार्ज प्रोडक्शन की बात हो। डिफ्यूज़न वेल्डिंग, जैसे डिफ्यूज़न वेल्डिंग, फ्रिक्शन वेल्डिंग भी एक तरह से डिफ्यूज़न वेल्डिंग होता है। डिफ्यूज़न वेल्डिंग में क्या होता है, एक मटेरियल दूसरे मटेरियल में डिफ्यूज हो जाता है। जैसे बेस्ट एग्जांपल है, जब आप मशीनिंग करते हैं, किसी के थ्रू आप मशीनिंग करते हैं तो वहाँ पे आप देखते होंगे कि बिल्टअप एज का फॉर्मेशन होता है। यानी बिल्टअप एज का फॉर्मेशन कहने का मतलब चीप का जो मटेरियल होता है इतनी ज़्यादा प्राइम, वहाँ पे अगर मशीनिंग करते हैं तो दो जोन होता है, एक प्राइमरी शियर जोन, दूसरा सेकेंडरी जोन होता है। तो प्राइमरी जोन में चीप फ्लो होता है, तो प्राइमरी जोन में जब आप देखेंगे तो near the near the material, near the work piece क्या होता है कि हीट ज़्यादा होता है और चीप के साथ मैक्सिमम हीट कैरी करता है, approx eighty percent of the heat to be carried out with the chip. तो वहाँ पे चीप के पास हीट ज़्यादा है, तो ये वहाँ पे पॉसिबिलिटीज होता है कि जो कटिंग टूल होता है उसका चीप का मटेरियल और कटिंग टूल का material near the work piece वहाँ पे डिफ्यूज हो जाता है। डिफ्यूज होना कि एक मटेरियल का एक मटेरियल दूसरे मटेरियल के अंदर फ्लो होने लगता है, मतलब वहाँ पे उनके आप बोलें तो वहाँ पे एक दूसरे से वो क्या करते हैं, बॉन्ड बना लेते हैं और उस तरह से वेल्डिंग हो जाता है। जैसे बिल्ट अप एज का फॉर्मेशन होना during the machining process is the best example of diffusion. Due to that अब आप देखते हैं कि अगर मशीनिंग पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो बिल्टअप एज का फॉर्मेशन होना हमारे लिए डिसएडवांटेज है, लेकिन टूल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो टूल के लिए एडवांटेज हो जाता है, क्योंकि जैसे ज्वाइंट बनेगा, आप जान रहे हैं एक टूल मटेरियल था वो अलग उसका स्ट्रेंथ था, जैसे यहाँ बिल्टअप एज फॉर्मेशन हुआ तो वहाँ पे आपका टूल का स्ट्रेंथ बढ़ जाता है, यानी टूल की लाइफ बढ़ जाता है। बिल्टअप एज के फॉर्मेशंस के वजह से टूल का स्ट्रेंथ और टूल का जो लाइफ होता है वो बढ़ जाता है। लेकिन यही तो मैंने बोला था कि जो विथ विथ वेल्डिंग जो होता है उसका स्ट्रेंथ बेस मटेरियल के कंपेयर में ज़्यादा हो जाता है। जैसे आपने built up edge formation is the best example of built up edge formation. Built up edge formation during the machining process, during machining, ये चीज़ें ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे लिक्विड लिक्विड वेल्डिंग को दो पार्ट में क्लासीफाई किया गया। The liquid welding basically classified into two segment. एक आपका इलेक्ट्रिकल वेल्डिंग है, इलेक्ट्रिक वेल्डिंग इलेक्ट्रिक वेल्डिंग है, और दूसरा केमिकल वेल्डिंग है। दूसरा क्या है, केमिकल वेल्डिंग है। इलेक्ट्रिक वेल्डिंग है, दूसरा केमिकल वेल्डिंग है। अब इलेक्ट्रिक वेल्डिंग को अलग अलग पार्ट में क्लासीफाई कर दिया गया। अपना एक हो जाता आर्क वेल्डिंग, जो सबसे इंपॉर्टेंट है वेल्डिंग में, आर्क वेल्डिंग, और दूसरा बेसब्री से इंतजार करते हैं किसका, रेसिस्टेंस वेल्डिंग का, रेसिस्टेंस वेल्डिंग। अब ये जो आर्क इलेक्ट्रिक वेल्डिंग है ये पावर सप्लाई पर डिपेंड करता है। इसमें ए सी सप्लाई भी कर सकते हैं आप, डी सी सप्लाई भी कर सकते हैं।
अब यहाँ पे दो तरह से आप कर सकते हैं। जैसे आर्क वेल्डिंग की बात करें तो डायरेक्ट करंट पोलैरिटी होता है, एक होता है रिवर्स करंट पोलैरिटी होता है। यानी ये डिपेंड करता है वर्क पीस और इलेक्ट्रोड पे। सपोज आपने वर्क पीस को एनोड बना दिया तो उसके रेस्पेक्ट में इलेक्ट्रोड क्या हो जाएगा आपका, कैथोड का काम करेगा, मतलब निगेटिव टर्मिनल का काम करेगा। तो इस तरह से आप क्या क्या कहेंगे, reverse polarity will be there. अगर इसी तरह से आप बात करें कि इलेक्ट्रोड पे एनोड है यानी पॉजिटिव टर्मिनल है और आपका वर्क पीस कैथोड बना गए बना दिए, तो आप इस तरह के कंडीशंस को क्या कहेंगे कि यहाँ पे स्ट्रेट पोलैरिटी है। तो वहाँ पे आप कहते हैं ना सबसे ज़्यादा जो खतरनाक होता है डिपोजिशन रेट किसकी ज़्यादा होगा, जब रिवर्स पोलैरिटी होगा, क्योंकि वहाँ पे आप जब आपकी देखेंगे कि रिवर्स पोलैरिटी होगा, जब इलेक्ट्रोड आपका निगेटिव होगा तो उसमें ज़्यादा फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे, और वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स इतनी ज़्यादा, फ्री इलेक्ट्रॉन का काम क्या है, जहां पॉजिटिव चीज़ें दिखेगा उसको वो भागे भागे चला जाएगा। वर्क पीस पॉजिटिव है, एक दूसरे को इतना ज़्यादा वहाँ पे पेंट्रेट कर देगा कि ज़्यादा maximum deposition rate reverse polarity में होता है। ये क्वेश्चंस बनते हैं, तो वो खैर बात की बात है, ये मैं एक हिंट दे रहा हूँ। यानी आर्क वेल्डिंग को दो टाइप में क्लासीफाई किया गया, एक स्ट्रेट पोलैरिटी, दूसरा reverse polarity. That is basically depend upon the sources of power supply, कि सोर्सेज ऑफ पावर सप्लाई कहाँ पे है। इलेक्ट्रोड निगेटिव है, वर्क पीस पॉजिटिव होगा, that is the first case. Second में आप इलेक्ट्रोड को पॉजिटिव कर दीजिए, वर्क पीस को निगेटिव, तो that is the reverse और straight, depending upon the supply of power, either D C और ए सी। रेसिस्टेंस वेल्डिंग भी दो तरह के होता है, एक क्या होता है आपका, एक आपका होता है सीम वेल्डिंग और दूसरा होता है एक प्रोजेक्शन वेल्डिंग होता है। ये ज्वाइंट बनाने के ऊपर है। सपोज मान लीजिए कि लॉन्गिट्यूडनल, बेसिकली रेसिस्टेंस वेल्डिंग का इस्तेमाल आप कहाँ पे करते हैं, जब आपको लॉन्गिट्यूडनल ज्वाइंट बनाना हो। लॉन्गिट्यूडनल ज्वाइंट में आप जानते हैं कि एक ज्वाइंट एक मटेरियल दूसरे मटेरियल पे क्या करता है, ओवरलैप करता है। The joint is basically two types, one is the butt joint and the another is longitudinal joint. Butt joint क्या होता है, सेम प्लेन में होता है, लॉन्गिट्यूडनल ज्वाइंट ओवरलैपिंग प्लेन के बीच होता है। तो आप लॉन्गिट्यूडनल ज्वाइंट जो बनाते हैं तो वहाँ पर क्या करते हैं कि एक प्लेट दूसरे प्लेट को ओवरलैप करता है, लाइक यहाँ पे आप शो कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या करते हैं, एक रोलर लगा देते हैं जो इलेक्ट्रोड रोलर रहता है, एक नीचे की तरफ एक ऊपर की तरफ, तो ये कॉन्टिन्यूअस सर्कुलर डिस्क के रूप में रोटेट करता है, जिसे आप सीम वेल्डिंग कह देते हैं। In the seam welding, that is the type of resistance welding, and in that cases the electrode to be used in the case of circular disc, यानी दो डिस्क यहाँ पे चलाते हैं और वेल्डिंग अपने आप हो जाता है। दूसरा होता है एक projection welding. Projection welding resistance welding का टाइप होता है, लेकिन ये भी लॉन्गिट्यूडनल ज्वाइंट के लिए होता है। अब सपोज ये दो ज्वाइंट है, आपको स्पॉट बनाना है, स्पॉट बनाना है, हर जगह आपको लगातार ज्वाइंट नहीं करना है, तो मल्टी स्पॉट ज्वाइंट कहलाता है रेसिस्टेंस वेल्डिंग। ये सारे क्लासिफिकेशन होते हैं। खैर उतना डेप्थ लेवल पे हम लोग नहीं जाएंगे, मैं ऐसे हिंट्स दे रहा हूँ ये कैसे होता है। केमिकल वेल्डिंग हमें पता होता है, लेकिन क्लासिफिकेशन हम बता नहीं सकते हैं। Gas welding is the best example of chemical welding. Thermite welding की बात कर लें, ये जो केमिकल वेल्डिंग है यानी केमिकल रिएक्शंस की वजह से होता है। जैसे थर्मिट वेल्डिंग की बात करें तो रेलवे ट्रैक जो होता है किस वेल्डिंग से किया जाता है, थर्मिट वेल्डिंग से। वहाँ पे एल्यूमिनियम एल्यूमिनियम और ऑक्साइड का वहाँ पर रिएक्शन होता है, हीट जनरेट होता है और उसके वजह से वेल्डिंग अकर हो जाता है। जैसे गैस वेल्डिंग में आप बात करें तो ऑक्सीजन और एसिटिलीन का इस्तेमाल करते हैं। जैसे इसी तरह से दो तरह के फ्लेम भी वहाँ पे प्रोड्यूस होता है। जनरली तीन तरह के गैस में फ्लेम प्रोड्यूस होता है। एक न्यूट्रल फ्लेम होता है जिसमें एसिटिलीन और ऑक्सीजन का रेशियो वन is to one होता है। एक आप कहते हैं ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम है, when the oxygen is excess as compare to the acetylene. दूसरा आप कहते हैं वहाँ पे रिड्यूसिंग फ्लेम है, the acetylene is excess as compare to the oxygen. It means all all that to be occur in the form of reaction, chemical reactions के फॉर्म में होता है, इसलिए आप इसका नाम दे देते हैं chemical welding. And the solid liquid state welding is also classified into two segment. The one is soldering, soldering होता है, दूसरा क्या होता है अपना ब्रेजिंग होता है। सोल्डरिंग होता है और सेकंड क्या होता है अपना ब्रेजिंग होता है। सोल्डरिंग मतलब ये भी एक वेल्डिंग का टाइप है जिसपे आप यहाँ पे जैसे फिलर मटेरियल की बात करें, जो एक्सेस मटेरियल आप यहाँ पे यूज़ करते हैं वो लेड टीन का लेड टीन एलॉय होता है, और जहाँ पे ब्रेजिंग में आप यूज़ करते हैं उसे बोरैक्स कहा जाता है। यानी विदाउट अ फिलर मटेरियल इस वेल्डिंग को डन नहीं कर सकते। लेकिन सबसे बड़ा एडवांटेज है कि सोल्डरिंग ब्रेजिंग के थ्रू जिस मटेरियल को आप वेल्ड करते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि फिलर मटेरियल उसी मटेरियल का होना चाहिए। ये सबसे बड़ा एडवांटेज है, इसलिए बोल दिया जाता है soldering can be done and the temperature four thirty degree से अगर बिलो होगा तो सोल्डरिंग कर लीजिए, उससे ज़्यादा टेम्परेचर होगा तो आपको ब्रेजिंग करना पड़ेगा। ये तब यानी ब्रेजिंग लार्ज स्केल पे किया जाता है। ऑब्वियस सी बात है, वहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि ब्रेजिंग के थ्रू आप उस मटेरियल को वेल्ड करते हैं जहाँ पे बेस मटेरियल और फिलर मटेरियल दोनों अलग अलग होगा। यानी borax is the borax brazing में अलग होता है फिलर मटेरियल, आप किसी भी चीज़ को आप ब्रेजिंग के थ्रू वेल्ड कर सकते हैं। तो ये एक ओवरव्यू क्लासिफिकेशन था, ये वेल्डिंग का on the basis of state था, लिक्विड यानी on the basis of state of matter आपने बात किया कि बेस मटेरियल का स्टेट क्या होगा उसके बेसिस पर, सॉलिड में सॉलिड हो सकता है स्टेट, लिक्विड हो सकता है या सॉलिड लिक्विड का मिक्सचर हो सकता है, ये था। लेकिन आप बार बार हम लोग रिपीट कर रहे हैं filler material, filler material, filler material. आप फिलर मटेरियल क्यों बात करेंगे? जैसे वहां पे हमने लोग लिखा विथ और without application of heat, with और विदाउट एप्लीकेशन ऑफ हीट। जैसे यहाँ पे आप हीट नहीं देते हैं, यहाँ पे हीट जनरेट करना पड़ता है बाय टचिंग the, जैसे वहाँ पे इलेक्ट्रोड और आपका वर्क पीस क्या होता है टच करता है तो वहाँ पे हीट जनरेट होता है, जिसके वजह से मटेरियल वहाँ पे मेल्ट होता है और आसानी से वेल्डिंग हो जाता है। तो इस तरह से आर्क वेल्डिंग आप कहेंगे। विदाउट हीट आप कह रहे हैं तो इसे क्या कहेंगे, सॉलिड स्टेट वेल्डिंग कहेंगे। यही सब विथ और विदाउट एप्लीकेशन ऑफ प्रेशर। जैसे आर्क वेल्डिंग में आप प्रेशर की बात नहीं करते हैं, लेकिन सॉलिड स्टेट वेल्डिंग में प्रेशर की बात करते हैं। जैसे फ्रिक्शन वेल्डिंग हो गया, विदाउट प्रेशर कभी पॉसिबल ही नहीं हो सकता। एक आता है विथ और विदाउट फिलर मटेरियल आपने लिखा, उसे भी देख लेते हैं।
On the basis of on the basis of filler material, on the basis of filler material. इसे भी आप देख लें कि फिलर मटेरियल के बेसिस पे वेल्डिंग को कैसे क्लासिफाई कर सकता है कोई, कोई नहीं, हम लोग कर देंगे on the basis of filler material. अब आप हर जगह से it is generally classified into three segment, जैसे वहां पे क्लासिफाई था, एक होता ऑटोजीनियस, एक होता होमोजीनियस। आपने सुना होगा कि ये होमोजीनियस वेल्डिंग है, होमोजीनियस, और थर्ड आपका होता है हेट्रोजीनियस। ये सारे वेल्डिंग के टाइप हैं on the basis of filler material. Autogenous आप कहते हैं कोई भी फिलर मटेरियल इसमें नहीं चाहिए, no filler materials, no no filler materials requires required for welding. यानी वेल्डिंग के लिए कोई भी फिलर मटेरियल का रिक्वायर्ड रिक्वायरमेंट ना हो। तो आपने देखा है कि अगर वेल्डिंग के लिए फिलर मटेरियल नहीं चाहिए तो अभी आपने देखा कि सॉलिड स्टेट वेल्डिंग जितनी है उसमें फिलर मटेरियल का रिक्वायरमेंट नहीं होता है। तो यानी solid state welding is the autogenous method of welding, याद रखना चाहिए सॉलिड स्टेट वेल्डिंग। जैसे आपसे कोई पूछे कि एक ऐसा एग्जाम्पल बताओ जो ऑटोजीनियस वेल्डिंग प्रोसेस कहलाता हो, तो आप कहिएगा friction welding, friction welding, diffusion welding, forge welding, cold state welding, all this category to be lie in the autogenous welding. Simple सी बात है। यानी अगर यहाँ पे आप देखें तो यानी सॉलिड स्टेट वेल्डिंग को हम कह सकते हैं ये ऑटोजीनियस वेल्डिंग भी कहलाता है, क्योंकि इसमें कोई भी फिलर मटेरियल आप ऐड नहीं कर रहे हैं। दूसरा होमोजीनियस वेल्डिंग, होमो का मतलब क्या होता है? सेम होता है, हेट्रो का मतलब डिफरेंट होता है। अगर होमो का मतलब सेम है तो यहाँ सेम किससे? As compare to the base material, जिस मटेरियल को आप वेल्ड करते हैं, यानी हमें उसी से कंपेयर करना है। अगर आपका फिलर मटेरियल बेस मटेरियल के कम के ही जैसा हो, सेम एज बेस मटेरियल हो, तो वो होमोजीनियस वेल्डिंग कहलाएगा। यानी फिलर मटेरियल यूज करेंगे, filler material are used but similar as base material, same as same ज़्यादा सुटेबल वर्ड है, सेम एज बेस मटेरियल। और बेस मटेरियल आप जानते हैं जिससे आप वेल्ड करते हैं। यानी अगर बात करें तो आप यहाँ पे जितने भी ये वेल्डिंग है, लिक्विड स्टेट वेल्डिंग है, इसे आप कहते हैं होमोजीनियस वेल्डिंग, इसे आप कह देते हैं ये होमोजीनियस वेल्डिंग है। जैसे अगर आपसे कोई पूछे एग्जाम्पल ऑफ होमोजीनियस वेल्डिंग, तो number of example to be there, आप कहेंगे arc welding, resistance welding, gas welding, thermit welding, T I G welding, MIG welding, ये सारे आर्क वेल्डिंग के क्या होता है, टाइप होता है। क्योंकि इलेक्ट्रॉड कंज्यूम इलेक्ट्रॉड के बिहाफ पर भी वेल्डिंग को क्लासीफाई किया गया है, वो काफ़ी ब्रॉड लेवल पे और माइन्यूट लेवल पे क्लासिफिकेशन हो जाता है। जैसे आप बात करेंगे तो कुछ ऐसे भी वेल्डिंग है जो इलेक्ट्रॉड को कंज्यूम करते हैं, कुछ नहीं करते हैं। अगर कंज्यूमेबल इलेक्ट्रॉड होगा तो टिग हो, मिग वेल्डिंग होगा, और नहीं होगा तो आप उसे कहते हैं tungsten inert gas arc welding कहते हैं। तो टिग वेल्डिंग में नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रॉड होता है और मिग में इलेक्ट्रॉड कंज्यूम करता है, तो वो एक माइन्यूट लेवल पर क्लासिफिकेशन होता है। जब आर्क वेल्डिंग डिटेल में आप पढ़ते हैं तो वहाँ क्लासीफाई करके आप पढ़ते हैं। ये डिपेंड करता है बेसिकली मटेरियल के वेल्डिंग पे कि आप किस मटेरियल को वेल्डिंग करते हैं, तो वहाँ पे किस तरह का आर्क इस्तेमाल करेंगे, टिग इस्तेमाल करेंगे या मिग इस्तेमाल करेंगे, that is the another way. तो मेरा सिर्फ पर्पस है the every liquid state welding, either arc welding, resistance welding, gas welding और thermite welding is the category of homogeneous welding. अगला बचता है हेट्रो का मतलब होता है डिफरेंट। इसका मतलब जो यहाँ पे फिलर मटेरियल आप इस्तेमाल करेंगे, इस्तेमाल तो करना ही है, वो बेस मटेरियल से डिफरेंट होगा। Here filler material are used, filler material are used but different as base material. <coughs> Base material के तुलना में वो क्या होगा, डिफरेंट होगा। और इस तरह के वेल्डिंग को आप कहते हैं solid state solid liquid welding, और ये कहलाता है आपका हेट्रोजीनियस। यानी अगर हेट्रोजीनियस का एग्जांपल पूछा जाए तो soldering and brazing is the best example of heterogeneous welding. ये आपके वेल्डिंग के क्लासिफिकेशन हो गए, और इसी के बिहाफ पर आप सही चीज़ों को सही तरीके से और बेसिस इसी को माइन्यूट लेवल पे क्लासीफाई करके आप चीज़ों को एक डिटेल एनालिसिस करते हैं। तो ये रहा वीडियो सिर्फ वेल्डिंग क्या होता है, एडवांटेज क्या है, क्यों वेल्डिंग करते हैं, और types of welding on the basis of different consideration. आपने देखा ऑटोजीनियस, होमोजीनियस, हेट्रोजीनियस किसे कहते हैं। फिर हो सकता है कि अगले सेशन में या किसी दूसरे कभी मौका मिला तो बताने का, तो मैं डिस्कस करूंगा टाइप्स ऑफ वेल्डिंग के बारे में थोड़ा बहुत, जैसे आर्क वेल्डिंग के टाइप्स हो गए, वो कैसे करते हैं, पावर सोर्स क्या देंगे, डी सी देंगे तो क्या होगा, ए सी देंगे तो क्या होगा। जैसे आप नाम सुनते हैं वेल्डिंग में रेनफोर्समेंट क्या होता है, पेंट्रेशन क्या होता है, वो क्या कैसे होता है, तो वो चीज़ें ज़्यादा रेनफोर्समेंट हो जाए तो क्या होगा, ज़्यादा पेंट्रेशन हो जाए तो क्या होगा वेल्डिंग पे, तो उसी की वजह से तो डिफेक्टेस आते हैं, डिफेक्ट्स आता है, तो वो अलग बात है, दूसरा सेगमेंट है। फिर दूसरे सेशन में आपसे मिलेंगे और फिर डिटेल चर्चा हम लोग करेंगे। Okay, thank you.